खबरों की माने तो शारोखान अपने बेटे आर्यन को स्टडीज के लिए लंडन भेजने के बाद अब अपनी डॉटर को भी हायर स्टडीज के लिए लंडन भेज रहे हैं सोर्सिस का कहना है कि नेक्स्ट येर सुहाना लंडन रवाना हो जाएंगी अक्टर इम्रान हाश्पी ने बहिश भट से चुट्टी मांगी है ताकि वो अपनी फिल्म उंगली के प्रमोशनल सौंग को शूट कर पाए दरसल इससे पहले राजा नतपरलाल के प्रमोशन्स के लिए इम्रान ने अचानक चुट्टी लेनी थी जिसकी बज़े से भट उनसे नाराज हो गए थे लेकिन अब इम्रान ने अपनी दूसरी फिल्म की शूटिंग के लिए पहले भट से चुट्टी मांगी है रनवीर सिंग फिल्म बाजीरा मस्तानी में बॉल्ग लुक में नज़राने वाले हैं और अब एक न्यूस्पेपर ने कुछ पिक्चर्स पबलिश की है जिसमें रनवीर सिंग का बॉल्ग लुक साफ साफ नज़रा रहा है इन पिक्चिर्स में रनवीर को हैर कट लेते हुए दिखाया गया है एक न्यूस्पेपर रिपोर्ट की बाने तुरतिक रोशन ने अपनी फिल्म मोहिंच जो डैरो की मेकर्स के साथ एक स्पेशल डील साइन की है जिसके तहट अगर इस फिल्म की शूटिंग डेडलाइन से आगे जाती है तो वो हर एक एक एक्स्ट्रा दिन के अलग पैसे चार्ज करेंगे वल ऐसे में अब इस फिल्म की मेकर्स पूरी कोशिश कर रहे हैं कि इस फिल्म की शूटिंग तैस समय पर पूरी हो जाए इक newspaper रिपोर्ट की माने तो सैफ अलेखन और अजय देवगन बहुत जल्ड एक ही जैसी फिल्मों पर काम शुरू करने जा रहे हैं दरसल सैफ एक्ता कपूर की जिस फिल्म गर दे वोशिन अअफ सस्पेक्ट एक्सपर काम शुरू करने जा रहे हैं उसी फिल्म से मिलती जुलती एक फिल्म मल्यालम लैंविज में और अब एक बॉलीवुड फिल्मेकर ने इस मल्यालम फिल्म का रीमेक बनाने का फैस्टा किया है ऐसे में अब एक ही कहानी से मिलती जुलती दो फिल्म में बहुत जल्दी रिलीज हो सकती है DPK padakon Ranveer Singh के लिए काफी वरद है और वो इसलिए क्योंकि उनको ऐसा लग रहा है कि Ranveer Bajira मस्तानी में अपने रोल को काफी सीरिसली ले रहे है and Ranveer has already said that he will undergo isolation for the role and that's why DPK is really worried about this as it might cause Ranveer some mental stress एक recent online poll के मताविक Salman Khan is a better host as compared to Aamir Khan and no prizes for guessing that Salman's irreverent style and attitude while hosting Big Boss has made him more popular than Aamir Khan hosting Asatya Mev Jai Dei. So this time, it is Salman Khan who has won the battle. खबरों की माने तो अक्टर Tushar Kapoor इन दिनों अपने डाद के पत का कैर कर रही है. If sources are to be believed, Jitindra Ji and Shubha Kapoor's pet is very fond of them. And since they were not in town, he was reportedly feeling very low. Hence, Tushar has come to the rescue and now feeding him. We must say, that's really sweet of Tushar.